रिलायंस जियो अपने चाहने वालों के लिए एक और नए धमाके के साथ आ रहा है खबर है कि रिलायंस अपना 4G World फीचर फोन इसी महीने लॉंच कर सकता है माना जा रहा है कि इस फोन की कीमत महस 500 रुपे रहेगी ऐसा होता है तो भारत के मुबाइल मार्केट में एक बार फिर भूचाल आ जाएगा इससे पहले भी रिलायंस जियो और धन धना धन के ओफसे धमाल मचा चुका है रिलायंस के इस फोन का फाइदा बेहत सस्ता फीचर फोन देकर दो जी सेवा का लाब उठा रहे ग्राहकों को सीधे चार जी सेवा उपलब्द कराएगी रिलायंस जियो इस एक फीचर फोन पर करीब 975 रुपे तक की छूट दे रही है खबरों की माने तो, रिलायंस जियो ने ऐसे करीद 2 करोड फीचर फोन का ओर्डर दिया है जुलाई में इन फोन की पहली खेप मिल जाएगी इस तरह रिलायंस जियो की नजर अब भारत के करोडों ऐसे यूजर्स हैं जो महेंगे स्मार्ट फोन के चलते दो जी सेवा का ही उप्योग कर रहे हैं जियो के फीचर फोन आने से स्मार्ट फोन खरीदने वाले यूजर्स की संख्या में कमी आने की उमीद है इस ओफर के तहद ग्रहकों को नया जायोफाई और नया सिम लेने पर 224 गीगाबाइट डेटा दिया जाएगा ग्रहकों को 99 रुप्ये वाले प्राइम सब्सक्रिप्शन के लिए साइन अप करना होगा उसके बाद उस एक ओफर को सलेक्ट करना होगा जिसमें ओफर दिया जाएगा इसके बेसिक पैक में 149 रुप्ये में रिचार्ज करने पर ग्रहकों को 12 रिचार्ज साइकल के लिए हर महीने 2 गीगाबाइट डेटा दिया जाता है यानि एक 149 रुप्ये वाले इस पैक में ग्रहकों को 24 गीगाबाइट डेटा हर साल मिलेगा जबकि स्टेंडर्ड जियो प्राइम यूजर्स को 119 रुप्ये में 28 दिन के लिए केवल 2 गीगाबाइट डेटा मिलेगा